देखिए, इस वक्त हम मौजूद हैं अररिया जिला के सबसे ऐतिहासिक गांव, ऐतिहासिक पंचायत कह लीजिए, लेलोखर पंचायत में इस वक्त वार्ड नंबर 11 के मधुबनी गांव में हमारी उपस्थिति है टीम के साथ। और हम लोगों को यहां पर बुलाने वाले इस पंचायत के पंचायत समिति मंसूर आलम जी हैं। और दोस्तों, मैं आपको एक समस्या से अवगत करवाना चाहता हूं यहाँ, जबकि मंसूर आलम जी ने हम लोगों को बताया कि सर यहाँ जो है घर के ऊपर से ग्यारह हज़ार का हाई वोल्ट जो है वायरिंग किया गया है, जिसकी वजह से काफ़ी समस्या हो रही है आए दिन। पूर्व में, इससे पूर्व में कई लोगों ने इसके कारण जान भी गंवाया है और गाय का भी यहाँ पर मृत्यु हुआ है इस वायर के चपेट में आने के बाद। मैं आपको दोस्तों यहाँ पर बता रहा हूँ कि इस प्रकार से जो यहाँ समस्या हो रहा है, यहाँ पर इसका निवारण करने वाला कोई नहीं है। यहाँ के जितने भी ग्रामीण नेतागण हैं, आज उनके आंखों पर पट्टी पड़ा हुआ है, उनके कान में रुई ठोसा हुआ है। मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ, अगर आपके घर के ऊपर से ग्यारह हजार वोल्ट का पावर जाएगा तो आपको नींद आएगी क्या? माननीय, इसकी तरफ निगाहें दौड़ाई जाए और इन लोगों का समस्या का समाधान किया जाए। यहाँ से बिजली विभाग की सरासर नाकामी का पर्दा फाश हो रहा है। मैं अपने खास खबरें चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि अगर बिजली विभाग के कोई भी आला अधिकारी इस न्यूज इस न्यूज को देख रहे हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, इस समस्या को हल करने का काम करें। आइए ग्रामीणों से सुनते हैं क्या कुछ कहना है। अच्छा, सबसे पहले ये बताइए, ये जो ग्यारह हजार वोल्ट है, इससे कुछ खतरा हुआ है क्या आपसे पूर्व में या अभी कुछ? आप लोगों को कि कहाँ तक दिक्कत है वो बताइए।
खतरा है कि हमको गाभिन गाय छः महीना पहले मर गया और बच्चा को वो करेंट लग गया।
सवाल तो उत्पन्न होता है, सवाल तो बनता है मुख्यमंत्री जी, आपके बिहार राज्य में एक ऐसा गांव है जिस गांव के घर के ऊपर से ग्यारह हजार वोल्ट का पावर जाता है और आपके बिजली विभाग के आला अधिकारी कान में रुई डाल करके, आंख में पट्टी डाल करके, खराठे लेकर के सो रहा है और यहाँ पर इन लोग समस्या से जूझ रहा है। आदमी आए दिन जो है यहाँ पर समस्या होता है, लोगों को परेशानी होता है। मैं आपको बता रहा हूँ, अगर थोड़ा सा हवा तेज चलेगी तो इस वायर का क्या स्थिति होगा और जब उस ये वायर जब घर के ऊपर गिरेगा लोगों की क्या स्थिति होगी, क्या हालत होगा, ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। जी माता जी, क्या हुआ था बताइए थोड़ा सा।
गाय मरा, गाभिन गाय गाय मर गया बड़ी डबल गाय था, गाभिन गाय लदबद कर रहा था, वो मर गया, बच्चा को करेंट लग गया।
हम लोग रोते रहे, कहीं गए, कोई नहीं कुछ किया, कहा कि क्या होगा, मर गया तो क्या करेगा। नहीं हुआ उसका निर्णय, कोई नहीं सुनवाई किया।
आ, आपके साथ भी कुछ हुआ था?
हमको बेटा मर गया।
अच्छा, कितना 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 उम्र का था, कितना साल का था?
गाँव वाला पंद्रह साल का है।
अच्छा,
पंद्रह साल का है। हम गया कहने के लिए कोई नहीं आया। नहीं सुना कोई।
हमर ई पोती के लागलै ई पोती के ई बच्चा के।
इस, इसको भी लगा।
हाँ एते एते ने पानी रे।
ये बच्चा देखिए दोस्तों, ये छोटा सा बालक, इसकी क्या गलती है? ये जन्म लिया है, इसको कुछ पता नहीं है।
की जान बचतियै।
अच्छा बोलिए।
तब ई बच्चा के हमर लागलै झटका अङ्गना मे अथी गाड़ल छै खम्भा गाड़ल छै उतार के। तऽ ओकर मे हर वक्त कखनी लाइन आबै छै कखनी जाइ छै तार।
अच्छा, आप लोग अभी सरकार से क्या मांग करना चाह रहे हैं जो, जो देख रहे हैं वीडियो?
वही चाहते हैं कि तार यहाँ से हट जाएगा तो अच्छा होगा।
आ, आप भी वही चाह रहे हैं?
हाँ वह
आप आप चाहते हैं? ये भाभी जी है, आप चाहते हैं?
हाँ।
बच्चा तुम भी चाहता है? आ, आप आप बूढ़ी माँ जी।
हमे चाहै छी कि जे कखनी हटि जाय एक जरी जल्द से जल्द हटै चलै।
एक हवा चलै छै तऽ सबके प्राण सुखै छै कि कखनी गिर पड़तै, करंग हमर बाल।
अच्छा, ये समस्या जो है, ये समस्या से आप लोग कब से जूझ रहे हैं? ये जो समस्या है कब से है, ये ऐसा कब से है?
बहुत साल पहले। बहुत साल।
यहाँ पर हमारे साथ बात करने के लिए एक और शख्स है। सर, आप सबसे पहले अपने बारे में बताइए आप।
जी, मैं लैलोखड़ पंचायत से बात कर रहा हूँ और मधुबनी गांव में यहाँ जो है ना बार बार ऐसा घटना हो रहा है जिसका कोई हद नहीं। यहाँ के जो जो भी है कोई सुनवाई नहीं करता है। पिछले बार उसका गाय मरा, एक का पंद्रह साल का लड़का मर चुका है, लेकिन कोई ध्यान नहीं देता है, कोई प्रशासन कोई भी ध्यान नहीं देता है। इन लोगों को छः सात घर का लोग बहुत परेशान हाल है। इन्होंने जो है जितना परेशानी, जैसे देहात इलाका है, कोई बांस उठा लिया, कोई करची उठा लिया, इस वजह से जो हाथ उसमें पहुंच जाता है, इसके इसके वजह से जो है उन लोगों को जो है घटना बार बार होते रहता है। मैं यही कहना चाहूँगा जितना जल्द से जल्द ये समस्या का हल होना चाहिए। में है
यहाँ से एक बात है, अच्छा एक बात आपसे हम सवाल पूछना चाहते हैं।
जी।
पंचायत चुनाव जब होता है, पंचायत चुनाव में जो भी प्रत्याशी होते हैं वोट मांगने के लिए विभिन्न विभिन्न प्रकार के तरीके हथकंडे को अपनाते हैं।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अभी इस समस्या का समाधान करने के लिए कोई जनप्रतिनिधि जो चुन करके पंचायत में आए हैं वो कहाँ है अभी, ये बताइए।
अभी कोई नहीं आया, मुखिया अमर जो भी था, सरपंच वगैरह कोई नहीं आया। एक सिर्फ एक आदमी आया हुआ है जो इस पंचायत का पंचायत समिति है, मंसूर आलम साहब।
देखिए मित्रों, बहुत बड़ी समस्या है। इस समस्या को अगर जिला प्रशासन श्रीमती इनायत खान जी आप तक ये वीडियो पहुंच रहा है, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं या बिजली विभाग के जितने भी आला अधिकारी हैं, अगर आप तक ये वीडियो पहुंच रहा है तो आपसे हाथ जोड़कर विनती है, नम्र निवेदन है, इस समस्या को समाधान करने का कुछ हल निकालें और यहाँ से यहाँ के ग्रामीणों को इस ग्यारह हज़ार वोल्ट से मुक्त कराने का कार्य करें। मैं खुर्शीद अनवर, हमारा कैमरा पर्सन एम के माही जी से आप सबसे विदा लेता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।